नमस्कार, मैं PGA News से jay pandey और आज हम नवे एपिसोड में जो है आपसे हम मुखातिब हो रहे हैं। और हम आज जो खुलासा, जैसे हमने बताया था paritosh canning के हम बड़े-बड़े खुलासे करने वाले करने वाले हैं। तो आठवें एपिसोड में आपने कुछ नॉर्मल चीज़ें देखी थी, आज वाले एपिसोड में आपको बड़े खुलासे होंगे। लेकिन इसके साथ में एक ब्रेकिंग न्यूज़ है छत्तीसगढ़ डायोसिस को लेके, वहाँ के स्कूलों को लेके यहाँ पे जो है ब्रेकिंग न्यूज़ आई हुई है, जो कि हम इसके बारे में जो है अ, sandeep gaikwad, president legal committee, church historian, archaeologist sir हमारे साथ में है, इसके बारे में हम जानेंगे। सर, सबसे पहले हमें जो है छत्तीसगढ़ के स्कूलों और जो ब्रेकिंग न्यूज़ नई में आई हुई है, आपके एपिसोड हम जो कवर करते हैं, जैसे पार्ट सिक्स में हमने दिखाया था, मैं बताना चाहूँगा दर्शकों को कि पार्ट सिक्स में हमने जो है इन चीज़ों को कवर किया था, लेकिन उसके आठ दस दिन बाद ही जो है अ, कुछ एक्शन देखने के लिए मिला हुआ है वहाँ के प्रशासन द्वारा। और सर से हम बात करेंगे इसके बारे में डिटेल्स में। सर, आप थोड़ा सा उसके ऊपर उजागर करेंगे, खुलासा करेंगे उन चीज़ों पे।
जी हाँ, सबसे पहले प्रथम तो शुक्रिया सभी दर्शकों को और मेरे ईसाई भाइयों बहनों को और मेरे देश के तमाम नागरिकों को हमारी तरफ से आ, आ, नमस्कार आप सभी को। और हाँ, जैसा कि आप कह रहे थे कि सिक्स एपिसोड में हमने ऑलरेडी छत्तीसगढ़ डायसिस के सिलसिले में कवर किया था, जब हमने 75 करोड़ जो आगरा डायसिस के स्कूल्स जो थे, आ, जो सी एन आई रन करता है, और उसमें 75 करोड़ की धांधली हुई है, और इसके हमने कहा था, कई दस्तावेज प्रेजेंट किए थे और कहा था कि भाई देखिए इनकी इंक्वायरी चल रही है और कई प्रिंसिपल्स को बुलाया गया, क्योंकि यहाँ से इस राज्य से पैसा आ, जबलपुर गया था, मतलब मध्य प्रदेश राज्य में, और पीसी सिंह के अकाउंट्स में गया था, जहाँ पे उनके निजी अकाउंट्सों में भी पैसा गया था। तो इस सिलसिले में ऑलरेडी तहकीकात चल ही रही थी। तो उसी, उसी एपिसोड में हमने कहा था कि छत्तीसगढ़ में भी लगभग एक रजिस्ट्रार ने ऑलरेडी इशू किया है, जो सोसाइटीज़ के रजिस्ट्रार है उसने इशू किया है छत्तीसगढ़ के जो स्कूल्स का जो एजुकेशन बोर्ड है, छत्तीसगढ़ डायसिस एजुकेशन बोर्ड जिसको बोलते हैं, तो छत्तीसगढ़ डायसिसन एजुकेशन बोर्ड का जो भी, जो भी स्कूल्स रन हो रहे थे, इनके उन्होंने लगभग 4 या 5 करोड़ रुपए स्कूल्स के अकाउंट से निकाले और निकाल कर उन्होंने क्या किया, डायसिस के अकाउंट के मार्फत इसको गबन किया गया। तो ये जो एक गंभीर स्वरूप में था, तो उस वक्त उन्होंने नोटिस इशू की थी और कहा था कि भाई आप इसको रिटर्न कीजिए। ये नोटिस लास्ट ईयर इशू हुई थी। और इस सिलसिले में अभी के जो वर्तमान स्थिति में नितिन लॉरेंस है, जो पहले एक ज़माने में खिलाफ बात करते थे सी एन आई के और इनके खिलाफ लड़ते थे और बोलते थे कि भाई इतना भ्रष्टाचार हुआ, आज वो उन्हीं खेमे में जाके बैठे हुए हैं और आज विराजमान हुए हैं और बोलते कि मैं छत्तीसगढ़ डायसिस के स्कूल का अभी धरता करता मैं ही हूँ। तो छत्तीसगढ़ डायसिस के जो एजुकेशन बोर्ड है उसका हेड उनको बनाया गया है, नितिन लॉरेंस को, और वो भी अभी आजकल में काफ़ी गैर कानूनी चीज़ें वहाँ पे चल रही है। खैर उसके बारे में तो हम बाद में आएंगे, लेकिन इस नितिन लॉरेंस ने ऑलरेडी एक लेटर लिखा था मॉडरेटर को और कहा था कि दे, देखिए भाई साढ़े चार पाँच करोड़ भरने आने आ गए हैं और हमको ये भरने पड़ेंगे और अगर हम नहीं भरेंगे तो हमको ये प्रॉब्लम है, ऐसा उन्होंने साफ साफ लिखा था। उसके बाद में हमने कहा था कि जैसे इन लोगों ने वहाँ पे सब जमा हुए और सब लोगों ने प्रेयर मीटिंग की और उन्होंने कहा कि देखो भाई हम लोग प्रेयर कर रहे हैं इस आशंका से कि भाई चलो अभी प्रार्थना करेंगे सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा, ऐसा करके गुमराह करके ईसाई समुदाय को वहाँ पे रायपुर में इन्होंने दो तीन दिन प्रेयर्स की, क्या क्या बोले हम लोग पास किया वगैरह, लेकिन ये तो गबन किया हुआ पैसा है, ये तो तुमको रिटर्न करना है। ये डायसिस के अकाउंट्स में कैसे आया और डायसिस के अकाउंट से किसने कैसा कैसे गबन किया, ये तो डायसिस अच्छी तरह जानती है, ये बिशप वर्ग भी अच्छी तरह जानता है। तो इस सिलसिले में ऑलरेडी ये इशू होने के बाद में वहाँ पे जब ईओडब्ल्यू में जो केस रजिस्टर हुई थी, रजिस्टर नंबर 80 ऑफ 2022 पीसी सिंह के खिलाफ, तो उनके अकाउंट में क्या पैसा यहाँ से वहाँ कैसे ट्रांसफ़र हो गया, ये भी चीज़ देखी गई। अब देखी गई तो उनको जब एक अंदेशा आ गया कि हाँ भाई ऐसा ऐसा हुआ है तो हुआ है, तो फिर इसके ऊपर तहकीकात करना जारी है। उसी में ही हमारा सिक्स्थ एपिसोड निकला और हमारे सिक्स्थ एपिसोड में चीज़ सामने उभर कर आई कि हाँ ऐसा ऐसा चीज़ है। हालांकि ये सब चीज़ जब उभर कर आई तब ईओडब्ल्यू भी हरकत में आई और जनवरी के नौ तारीख को हमारा एपिसोड हुआ, सिक्स्थ एपिसोड, और उसके बाद में सत्रह जनवरी को नोटिस इशू हुआ और ये नोटिस सत्रह जनवरी को सत्रह जनवरी को नोटिस इशू हुआ। जयदीप रॉबिन्सन जो सचिव है board of education Chhattisgarh diocese Raipur, इनके नाम पे नोटिस इशू हुई कि आप इंक्वायरी को आ जाइए और इनको 22/1/2024 को, मतलब 22 तारीख को जनवरी के, इसी महीने के 22 तारीख को, आज क्योंकि 30 तारीख है, इसी महीने के 22 तारीख को इनको बुलाया गया और इनको कहा गया कि भाई आप हाजिर हो जाए और आप पूरी देख के पूरा दस्तावेज़ लेके आ जाए कि आपके पास में ये स्कूलों का ट्रांसफ़र हुआ कैसे और इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, वो जानकारी लेने के लिए पूरे कागज़ लेके कि ये जो स्कूलें थी, ये स्कूल्स तुम्हारे पास में आई कैसे और इसका तुम्हारे पास में रजिस्ट्रेशन हुआ कैसे, ट्रांसफ़र्स हुए कैसे, वो सब डिटेल अभी ईओडब्ल्यू मांग रही है। और ईओडब्ल्यू के डिटेल्स मांगने के बाद में अभी ऐसा हो गया है कि और बाकी भी तहकीकात चल रही है।
सर ये तो रह गई हमारी जो छत्तीसगढ़ रायपुर हमने लिया, लेकिन सबसे हमारा जो हम सब्जेक्ट जो चल रहा था paritosh canning को लेके, तो इनके जो है का बिशप बनने से लेके हम शुरू करेंगे। अभी तो पढ़ाई में इन्होंने जो भी झोल किया इन्होंने किया, लेकिन जब बिशप बनने के बाद ये पहले कहाँ बिशप बने और उसके बाद फिर कैसे कैसे इनके सिलसिले और क्या क्या किस टाइप के इन्होंने जो प्रॉपर्टियों में इन्होंने झोल किया हुआ, उसके ऊपर थोड़ा प्रकाश डालेंगे आप।
देखिए, इन्होंने जो फर्जीवाड़ किया है वो फर्जीवाड़ अत्यंत गंभीर है, लेकिन इनको 2018 साल में बैरकपुर का बिशप चुना गया।
पहले वहाँ पे बैरकपुर में।
पहले बैरकपुर डायसिस जो है कैलकाटा में ही, कैलकाटा शहर में ही है, लेकिन वहाँ का एक भाग है जिसको बोलते हैं बैरकपुर डायसिस। और आ, पूरे पश्चिम बंगाल में केवल चार डायसिस है, उसमें से एक बैरकपुर डायसिस एक है और एक है डायसिस ऑफ कैलकाटा, जिसमें कैलकाटा के मुख्य शहर और मुख्य जगह आती है, और शहर के बाहरी का जो भाग है वो डायसिस ऑफ बैरकपुर में आता है। तो इस डायसिस ऑफ बैरकपुर में पहले इनकी नियुक्ति 2018 में की गई। आ, मेरे ख्याल से जून जून में या जुलाई में इनकी नियुक्ति हुई। और एक साल बाद में जब कैलकाटा के बिशप का इलेक्शन होना था तो तत्कालीन जब वो मॉडरेटर थे उन्होंने क्या किया, एक नई पॉलिसी लाई कि हम जब जी में चाहे, और उन्होंने ऐसी कॉन्स्टिट्यूशन में दुरुस्ती की कि हमको जब जी में चाहे तब हम क्या करेंगे, किसी को भी यहाँ से वहाँ कोई भी बिशप को बदली कर देंगे, और अब जब जी में चाहे हम किसी को भी कहीं पे भी बिशप नियुक्त करेंगे। इसके पीछे राज क्या था? क्यों ऐसा तो इसके पहले कभी ट्रांसफ़र वगैरह बिशप्स के होते नहीं थे, इनके कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविज़न था नहीं। लेकिन इसके पीछे राज ये था कि अपने मन मर्जी का आदमी मॉडरेटर जहाँ चाहे वहाँ बिठा सकता है और जहाँ चाहे वहाँ जिसको भी कहीं पे बदली कर सकता है, और अगर उसकी बात नहीं मानी जाए, अगर उसको उसके पैसे का हिस्सा नहीं मिला जाए, तो ये कार्रवाई होती थी।
उसको ट्रांसफ़र कर देना, एक तरह से दूसरे जगह भेज देना, दूसरे को नियुक्ति करना।
बिल्कुल बिल्कुल। और ये ये सिलसिला करने के लिए जब कैलकाटा कैलकाटा के डायसिस के बिशप का ऑलरेडी वहाँ पे बिशप मौजूद था, बिशप प्रबोल दत्ता, लेकिन वो बिशप प्रबोल दत्ता यहाँ इनको जो सेनेट के मॉडरेटर थे इनको कोई पैसे देता नहीं था और वो अड़ियल था। वो हालांकि ये भी कोई दूध के धुले हुए नहीं थे, लेकिन खैर जो भी कुछ है, तो इनमें अनबन हो गई। अनबन हो गई तो प्रबोल दत्ता को हटाया गया और तुरंत paritosh canning को बारकपुर से लेके कैलकाटा में लाके बिशप बोल के बिठा दिया गया। एक ही साल के अंदर उसको एक डायसिस से उठा के कैलकाटा में लाया गया। और फिर कैलकाटा में आने के बाद में फिर खेल शुरू हो गया बड़े फर्जीवाड़ का, क्योंकि बड़े बड़े स्कूल्स, बड़े बड़े कॉन्वेंट्स, बड़े बड़े जो पैसे के जो साधन हैं वो कैलकाटा डायसिस के अंदर आते हैं। जो जैसे कि मैंने आपको कहा कि चौदह से अट्ठारह स्कूल्स आते हैं, तो जो इम्पोर्टेंट स्कूल्स है और इसमें करोड़ों रुपए का जो डोनेशन आता है, तो ये सब घुमाने के लिए, ये जो उसको डाइवर्ट करने के लिए ये बहुत आसान हो गया। इसलिए इनको 2019 में यहाँ पे चुन चुना चुना गया। लेकिन 2018 के पहले ही इन्होंने जब इनकी खुद की नियुक्ति हो गई तब इन्होंने फर्जी दस्तावेज दे के ये बिशप बने हैं। ये फर्जी दस्तावेज दे के ही ये प्रीस्ट बने हैं। ये बोलते हैं कि ये प्रीस्ट बने हैं 1995 में, 1995 में इन्होंने कुछ बीटीएच किया, उसके बाद में 1999 में बीडी किया। अगर ये तब किया तो फिर 2003 में इन्होंने बारहवीं कैसे किया?
और अगर ये बारहवीं किया, इन्होंने ऐसा ही डॉक्यूमेंट तैयार किया, ये डॉक्यूमेंट इन्होंने कभी प्रेजेंट किया? 2003 में डॉक्यूमेंट प्रेजेंट किया आपने, जब आप बोलते हो कि ऑलरेडी आप पढ़े हो। और आप एक गौर से कीजिए, ये किस स्कूल में पढ़े हैं? Bishop Paritosh canning का स्कूल कौन सा है? वो किस स्कूल से दसवीं पास हुए हैं? इसका आज तक कोई रिकॉर्ड सामने आया नहीं है सीएनआई सिनड के पास में।
जैसे कि हमने जैसे कि हमने पिछले एपिसोड में हमने दिखाया भी है, स्कूल में वहाँ पे आरटीआई द्वारा जो बताया इन्फॉर्मेशन आई है कि कोई भी उस रोल नंबर या उस नाम का व्यक्ति नहीं पढ़ा हुआ है।
जब आदमी बारहवीं पढ़ा नहीं हो और उसने ही खुद डॉक्यूमेंट्स ऐसे जोड़े हो खुद के, और अभी वही फर्जी पाए गए, तो भाई इनका स-, मैं तो ये कहूँगा उसके एक उपरांत एक, एक स्टेप आगे जाकर भाई ये व्यक्ति दसवीं भी था क्या नहीं, इसकी भी जांच होनी चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता ये व्यक्ति दसवीं था। अगर ये दसवीं भी कम से कम होता तो ये इतना बड़ा धांधली नहीं, ये कैसी धांधली हुई है? मेरी ये बिल्कुल ये मेरा आरोप है कि भाई इसके, इसकी जांच होनी चाहिए कि इसके आदमी दसवीं था क्या, और था तो कौन से स्कूल में था, और स्कूल में रिकॉर्ड है, और अगर स्कूल के अंदर रिकॉर्ड है तो इसका रोल नंबर क्या है, और इसका रोल नंबर क्या उन रोल नंबरों से मैच करता है, जबकि बारहवीं के लिए जब आप एडमिशन लेते हो तब आप जो दस्तावेज देते हो वो दस्तावेज क्या थे? क्योंकि आपको बताना पड़ेगा आप दसवीं पास हो तभी जाके आपको ग्यारहवीं बारहवीं के लिए आप एडमिशन ले सकते हो। तो वो दस्तावेज में उन्होंने कौन से दस्तावेज दिए थे? लेकिन जब ही इनका बारहवीं का ही मामला पूरा का पूरा फोर्ज्ड है और ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है, इसका मतलब साफ है कि ये व्यक्ति दसवीं भी है या नहीं है, ये आशंका हमारी पूरी तरह सही ठहरती है।
सर, ये जो इन्होंने जो स्कैम किया हुआ है ये बिशप बनने के बाद, तो किस किस फील्ड में किया, क्या कंपनियां डाले थे या प्रॉपर्टी में या फिर अदर टाइप के, किस टाइप के इन्होंने फ्रॉड करना शुरू किया, अपने पावर का दुरुपयोग किया?
जी हाँ, ये व्यक्ति बड़ा ही शागिर्द व्यक्ति रहा है। ये तो 2018 में बिशप बना, फिर उसके बाद में, आ, लगभग, आ, एक कंपनी का डायरेक्टर रहा और कंपनी का नाम है transit fooding and lodging private limited, और कंपनी का रजिस्ट्रेशन नंबर है 238548, और ये ROC Calcutta, registrar of companies Calcutta में रजिस्टर्ड है। अब सवाल ये होता है, ये transit fooding and lodging private limited जैसी कंपनी के अंदर जब व्यक्ति बिशप है ऑलरेडी, ये डायरेक्टर क्यों बनता है? इसका क्या संबंध है इस कंपनी के साथ में? और ये डायरेक्टर बनके इसने कितने पैसों का, जो हमारे धर्म के पैसे थे, जो स्कूलों के पैसे थे, क्या ये डायरेक्टर बन के इन्होंने किस कंपनी के नाम के ऊपर एज ए डायरेक्टर बोल के इसने अकाउंट्स खोले, या अकाउंट्स के मार्फत इसने कई स्कूलों से पैसा निकाला, कई करोड़ों रुपया यहाँ से घुमा के उसने खुद प्रॉपर्टीज़ ली? ये सब चीज़ तो अभी तहकीकात और इसके दायरे में आता है। और इसने काफ़ी प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं। जब करोड़ों रुपए की आप प्रॉपर्टीज़ बनाते हो, और ये एक साल के लिए ही डायरेक्टर था, और अभी भी आप अगर इनके वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, आप रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज, मैं चाहूँगा कि आपके माध्यम से आप वो आ, इनको क्लिप में बता दीजिए कि ये पर्टिकुलर आदमी जिसका डिन नंबर था paritosh canning एज डायरेक्टर, इनका डिन नंबर है zero eight double three seven four two three. मैं फिर एक बार रिपोर्ट कर रिप, रिपीट करता हूँ, zero eight double three seven four two three, ये इनका डिन नंबर है। जब आप इसको डिन नंबर में सर्च के अंदर आप डालोगे आरओसी के वेबसाइट के ऊपर, जो डायरेक्टर्स के डिन नंबर के हिसाब से रहता है, तो आपको एक चीज़ साफ नज़र आएगी, लिखी हुई रहेगी, उसमें ये लिखा रहता है कि भाई इनका डिन कैंसिल हो गया है क्योंकि इन्होंने केवाईसी डिटेल्स नहीं दिए। अब इन्होंने केवाईसी डिटेल्स मतलब क्या रहते हैं, know your customer. KYC details हम बैंक में भी देते हैं, जैसे हमारा आधार कार्ड नंबर रहता है, हमारा पैन कार्ड नंबर देता है। तो फिर ये डायरेक्टर ने केवाईसी डिटेल्स क्यों नहीं दिए? अब ये क्यों नहीं दिए इसका खुलासा आगे आपको चलता रहेगा, जैसे भी आपको मिलेगा। लेकिन ये गौर कीजिए कि ये आदमी ने केवाईसी डिटेल्स क्यों छुपाए, ये क्यों छुपाए, हम इसके ऊपर अभी आएंगे।
और सर, इस ये कंपनी का नाम आपने लिया, क्या इसके अलावा भी और भी कंपनियां थी या फिर एक कंपनी है आपके नॉलेज में?
जी, मेरे नॉलेज में ये एक कंपनी थी और एक दूसरी कंपनी थी Mocotech engineering construction private limited. इस कंपनी से भी इनका घनिष्ठ संबंध रहा है और इन्होंने स्कूल के कुछ रिपेयरिंग के या जो भी कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स थे वो इसी Mocotech engineering construction private limited company को दिए थे। और इस पर्टिकुलर कंपनी में भी ये डायरेक्टर थे या नहीं थे, ये तहकीकात का विषय है। मुझे तो अभी तक तो ये जानकारी जो मेरे पास में जो जानकारी उपलब्ध थी वो जो जानकारी थी वो अधूरी थी, इसके लिए मैं ये तो नहीं कहूँगा कि नहीं भाई ये यहीं पे थे करके। हाँ, लेकिन इसकी जांच होनी चाहिए कि Mocotech engineering construction private limited company को कलकत्ता के किस किस स्कूलों के ज़रिए इनको कॉन्ट्रैक्ट मिले, क्योंकि इन स्कूलों के ज़रिए जब paritosh canning चेयरमैन थे तब इन्होंने काफ़ी करोड़ों रुपए के, लाखों रुपए के कॉन्ट्रैक्ट रिपेयरिंग के, सिविल के ये कंपनीज को दिए। तो ये कंपनी से इनका क्या ताल्लुकात है और ये कंपनी से इनको क्या मिला और इनके पैसे, इनके पास से इनके पैसे कैसे ट्रांसफ़र हुए, ये कंपनी हो या फिर transit fooding and lodging private limited company हो, इन कंपनियों के मार्फत किस तरह पैसा घूमा, मतलब स्कूलों के डोनेशन का पैसा कोई कैश में हो सकता है या कोई अदर अदर तरीके के सोर्स से भी हो सकता है, कैसे घूमा और ये पैसा कैसे इसने प्रॉपर्टी खरीद में लगाया, ये भी जैसे ऐसी तहकीकात होगी तो चीज़ सामने आ जाएगी।
सर, इन्होंने कितनी प्रॉपर्टियों में इन्वेस्टमेंट किया या फिर ख़रीदा है या उसमें भी फॉर्जरी किए हुए हैं, इसके ऊपर आप थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे? क्योंकि पैसे इन्होंने तो झोल किए, अलग अलग कंपनियां जिस हिसाब से हैं, और बिशप होने के बाद भी डायरेक्टर बने आप बता रहे हैं, और उनको सैलरी भी अच्छी खासी आती है, और उन्होंने बिशप भी बना तो एक फ्रॉड से ही बने हैं, तो आगे और किस टाइप के बड़े फ्रॉड किए उन्होंने इनकम इकट्ठा करने के लिए?
देखिए, इन्होंने फ्रॉड तो बहुत किए और इतने फ्रॉड किए हैं कि आज इनके पास जितनी प्रॉपर्टीज़ है बेश बे बेशुमार कीमत की प्रॉपर्टी इन्होंने खरीदी की है। जैसे इनके आप एक पर्टिकुलर जैसे आप प्रॉपर्टीज़ के बारे में आप बात करोगे तो इन्होंने 20 20 अगस्त 2020, आप तारीख याद रख लीजिए, 20 अगस्त 2020 में इन्होंने तीन चार सेल डीड रजिस्टर कराई कैलकाटा में। और एक ही साल में, एक ही दिन में, एक ही साल में तो इन्होंने पाँच छः कराई है, लेकिन मैं एक ही दिन में इन्होंने तीन चार सेल डीड रजिस्टर कराई है।
एक, एक ही साल में?
और इस सेल डीडों के अंदर जैसे आप, मैं नंबर लूँगा, एग्रीमेंट का नंबर लूँगा, इसका नंबर है one four one one oblique twenty twenty and one two five seven oblique twenty twenty. और इसके बाद में हम लेंगे I one two five seven twenty twenty, जहाँ पे पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट का फ्लैट इन्होंने लिया है। फ्लैट की कीमत है बत्तीस लाख, इन्होंने केवल वो फ्लैट लिया पाँच लाख रुपए में। ये कहते हैं कि वो एग्रीमेंट में ऐसे टर्म्स है कि भाई इनका पुराना घर था, इनकी जगह थी, इसके लिए एवज में बिल्डर इनको इतने सस्ते में ये फ्लैट दे रहा है।
सर मैं रोकना चाहूँगा सर, मैं ये कहूँगा इसके बारे में विस्तार में जाएंगे, लेकिन शॉर्ट में थोड़ा सा आप बता देंगे इसमें किस टाइप के फ्रॉड किया है और विस्तार में एक एक चीज़ों को हम लेंगे ताकि लोगों को समझने में आसानी हो।
देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये आदमी जब एक एग्रीमेंट तैयार करता है सेल डीड की, तो सेल डीड की एग्रीमेंट जब शुरू में तैयार करता है तो लिखता है कि हम फलाने फलाने ने हमको बेचा, फलाने कंपनी ने या फलाने लोगों ने या फलाने डायरेक्टर ने हमको बेचा, और बायर का नाम आता है, एग्रीमेंट का ऊपर नाम रहता है, एंड एंड के अंदर नाम आता है paritosh canning, paritosh canning के आगे आता है बायर, फिर बायर का, बायर के नाम के आगे आता है उसका पैन कार्ड नंबर, फिर पैन कार्ड नंबर के आगे आता है उसका आधार कार्ड नंबर। तो ये पैन कार्ड और आधार कार्ड नंबर सभी एग्रीमेंट में शुरू के जो पहले पन्नों में है वो बराबर है।
तो झोल कहाँ पे है फिर?
जब आप नीचे आओगे वो एग्रीमेंट में, आप नीचे आओगे तब आपको भलता एग्रीमेंट, जब बायर डिटेल्स नीचे जो होते हैं, जब स्टैम्प ड्यूटी जहां पे रजिस्टर होती है और जो वेरिफिकेशन होता है, जब ये वेरिफिकेशन होता है तो वेरिफिकेशन के अंदर एक भलता पैन कार्ड नंबर दिया जाता है, कई जगहों के ऊपर आधार कार्ड नंबर नहीं दिया जाता है, और कई जगहों के ऊपर आधार कार्ड भी फर्जी दिया जाता है, पैन कार्ड भी फर्जी दिया जाता है।
बलता मीन्स बोकस,
बोगस, बोगस मतलब ऊपर एक पैन कार्ड है, ऊपर एक आधार कार्ड है, नीचे एक भलता पैन कार्ड है, भलता आधार कार्ड है। बायर डिटेल्स जिसको बोलते हैं, जो बायर डिटेल्स कंप्यूटर के अंदर फीड होते हैं, हाँ, जो मेमो फीड होता है, कौन सा मेमो फीड होता है, वो जो मेमो पर्टिकुलर स्टैम्प स्टैम्प्स का रजिस्ट्रार का मेमो जो रहता है, वो मेमो के अंदर जो दिख रहा है बायर डिटेल्स, वो नंबर कुछ और है, और एग्रीमेंट में जो नंबर दिख रहा है वो नंबर कुछ और है, और एग्रीमेंट में जो नंबर आधार का जो जोड़ा है वो आधार कार्ड कुछ और है, और यहाँ पे इनका पैन कार्ड और आधार कार्ड टोटल दूसरा है।
मेमो।
और एक दो तो एग्रीमेंट में तो ऐसा है कि पैन कार्ड जोड़ा गया है, वो भी फर्जी पैन कार्ड बायर डिटेल में, और आधार कार्ड कहाँ है कि यूआईडीए से आधार कार्ड मैच नहीं है, not available, so not provided. इसका मतलब आधार कार्ड लिंक नहीं था। फिर अगर वो लिंक नहीं था, फिर वो दो एग्रीमेंट में लिंक होके वो फर्जी आधार कार्ड कैसे क्या नज़र आता है? दो एग्रीमेंट में नहीं आता है, दो एग्रीमेंट में आता है। टोटल चार एग्रीमेंट में फर्जी फर्जीवाड़ चल रहा है। चार भी नहीं, मैं तो हमारे हमारे जहन में पांच एग्रीमेंट में फर्जीवाड़ है। तो ये फर्जीवाड़ आधार कार्ड और पैन कार्ड का इतना भयंकर तरीके से और इतनी शागिर्द तरीके से हुआ है कि किसी के समझ में नहीं आए कि किस तरीके से इस आदमी ने फोर्जरी की, धांधली की और गवर्नमेंट को बेवकूफ़ बनाया। आज पश्चिम बंगाल सरकार को स्टैम्प ड्यूटी के अंदर बहुत बड़ा लॉस पड़ा है, उनको बेवकूफ़ बनाया गया है। उनके जो डॉक्यूमेंटेशन जो हुआ है, वो डॉक्यूमेंटेशन आज जो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है जो यहाँ के रजिस्ट्रार ऑफिस के अंदर, इसकी तहकीकात पश्चिम बंगाल सरकार ने करनी चाहिए। और ममता दीदी को भी मैं बोलूँगा कि आप paritosh canning को आप सभी सभी यात्रा के अंदर साथ में तो लेके चलते हो, लेकिन आप ये दे आप ये मत भूल जाइए कि आप जिसको साथ में लेके चल रहे हो एक फर्जीवाड़ किया हुआ आज ईसाई धर्मगुरु है और जो बिशप है कैलकाटा का, और वो है paritosh canning. इसके खिलाफ आपकी पुलिस ने, ईओडब्ल्यू ने कार्रवाई करनी ही चाहिए, ऐसी हम हमारी पूरी मांग है क्रिश्चियन कम्युनिटी की। और ये सभी डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज आपके ही यहाँ पर रजिस्टर हुए हैं और 40-40 45 लाख का फ्लैट 5-5 लाख में खरीदी किया जाता है, स्टैम्प ड्यूटी कम दी जाती है। मतलब कितना बड़ा धांधली, कितनी बड़ी, कितना बड़ा फ्रॉड हो रहा है, क्या दिखाया जा रहा है कि कितने में लिया जा रहा है, कितने में दिया जा रहा है, और पैन कार्ड गलत, आधार कार्ड गलत, मतलब एग्रीमेंट में सब सही है, पैन कार्ड और आधार कार्ड, लेकिन जब बायर डिटेल्स आता है तो पूरा बायर डिटेल्स में पूरी की पूरी फर्जीवाड़ चल रही है। तो ये फर्जीवाड़ हम आपके चैनल के माध्यम से सभी लोगों को बताना चाहते हैं और इसमें विशेष करके ईडी ने भी ध्यान देना चाहिए, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने, कि भाई ये फर्जीवाड़ है तो ये कितना बड़ा है, और अगर ये फर्जीवाड़ है तो ईडी ने इन चीज़ की जांच करना बहुत ज़रूरी है कि ये कितने करोड़ों के फ्लैट लेने के लिए ये आदमी की आमदनी है या नहीं है। अगर ये आदमी डेढ़ करोड़ का फ्लैट लेता है, अरे भाई डेढ़ करोड़ का फ्लैट लेने की इसकी औकात ही नहीं है, इसकी आमदनी नहीं है, तो ये कहां से डेढ़ करोड़ का फ्लैट लेगा? फिर इसकी बात आती है कि भाई ये इसने एक अड़तालीस का, एक त्रियाल, फोर्टी थ्री लैक्स का फ्लैट लिया, एक थर्टी एट लैक्स का फ्लैट लिया, कहीं पाँच लाख दे रहे, कहीं पाँच लाख दे रहे, एक जगह उसने बराबर थर्टी एट लैक्स दिए हैं, पूरा का पूरा थर्टी एट लैक्स पे किया है, वो भी फ्लैट इसने लिया। तो थर्टी एट लैक्स इसके पास आए कहाँ से, डेढ़ लाख इसके पास आए, डेढ़ करोड़ इसके पास आए कहाँ से?
इन सब चीज़ों की जांच होनी ज़रूरी है। ये कितना इनकम टैक्स भरता है, ये कहाँ से कि, किस कदर पैसे का फ्लो चलता है। और अगर ईडी इसके अंदर शांत है तो इसका मतलब कुछ ना कुछ तो ज़रूर है कि ईडी इसके अंदर क्यों कुछ नहीं कर रहा है। हम तो आज भी गुजारिश कर रहे हैं कि कोई भी पश्चिम बंगाल सरकार की पुलिस यंत्रणा या फिर ईडी की जो भी हमसे डॉक्यूमेंट मांगना चाहे तो हम अवश्य डॉक्यूमेंट देना चाहेंगे। और ये आ, ये डॉक्यूमेंट हम sandeep Gaikwad president legal committee जरूर ये डॉक्यूमेंट आपके सामने प्रेजेंट करने के लिए आज भी तैयार है।
अ, सर अ, मैं जानना चाहूँगा कि सर इतना कम पढ़ा लिखा व्यक्ति है जो बारह भी नहीं प- स्कूल जाके पढ़ा हुआ है और इस प्रकार के वो जो है एक ही पेपर में नाम और पेन आधार अलग देता है डिटेल्स और बायर्स में अलग दे रहा है। हर एक डीड, जितनी भी डीड बनी हुई है हर जगहों पे फॉर्जरी इस टाइप से किया, तो क्या इसके समझ में नहीं आया कि ये कहीं वेरीफाई होगा या नहीं होगा, या कहीं गवर्नमेंट ऑफिसर रजिस्ट्रार से भी कहीं गलती हुई या रजिस्ट्रार मिले होंगे इसमें, इस पे आपका क्या कहना है?
ये तो अभी जैसा तहकीकात उनके रजिस्ट्रार ऑफिस में होगी तब पता चलेगा कि भाई इसमें किसी की क्यों धांधली हुई और कैसे कैसी क्या धांधली हो गई कि इतना बड़ा धांधली हो जाता है कि ऊपर एग्रीमेंट के अंदर जो लिखा हुआ पैन कार्ड और एग्रीमेंट के अंदर लिखा हुआ आधार कार्ड और जो जोड़े दस्तावेज वो आधार कार्ड और पैन कार्ड ये मैच नहीं करते जब बायर डिटेल्स नीचे लिखा जाता है।
जी, ओरिजिनल वेरीफाई करके ही सर वो तो डीड बनती होगी और सारी चीज़ें, और ट्रांजैक्शन मेमो भी होता होगा।
बिल्कुल बिल्कुल ट्रांजैक्शन मेमो होता है, वेरिफिकेशन होता है। तो ये जो वेरिफिकेशन करने वाला अधिकारी है इसने क्या वेरिफिकेशन किया और कितना पैसा खाया और ये क्या धांधली हुई है कि इसमें सरकार को भी पता नहीं चल रहा है कि ये क्या चीज़ हुआ है। ये तो हमारे पास में तो पूरे के पूरे रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं और ये रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स कैलकाटा में रजिस्टर हुए हैं। ये सेल डीड सभी रजिस्टर्ड सेल डीड है, हमारे पास पूरा का पूरा प्रूफ है। इनफैक्ट हम कैलकाटा में रहते नहीं, अगर कैलकाटा का कोई भी व्यक्ति इन सब रजिस्टर्ड सेल डीड्स को लेके अगर आ, पुलिस स्टेशन में जाए और कंप्लेंट करे और अगर पुलिस स्टेशन एफआईआर नहीं करता है तो अगर कोई भी कैलकाटा का जो ईसाई हमारे समुदाय का व्यक्ति है इन सेल डीड्स को ले जाकर अगर वो मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट के यहाँ, मैजिस्ट्रेट डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट के यहाँ पे अगर वन फिफ्टी सिक्स थ्री में वो कानूनन एफआईआर मांगता है तो इसके ऊपर एफआईआर होगा और बहुत बड़ी बहुत बड़ी धांधली सामने आ जाएगी।
और सर ये पेपर तो खुद ही अ, paritosh canning ने ही दिया हुआ है ना, तीसरे ने तो दिया नहीं है, सबसे बड़ी बात ये भी है।
बिल्कुल, ये आप बिल्कुल सही बात बोले। इसमें खरीदार अपनी डिटेल देता है और इसमें खरीदार ही पहले अपनी डिटेल सबमिट करता है और खरीदार की डिटेल जो एग्रीमेंट में लिखा हुआ है उससे बराबर नीचे बायर डिटेल्स के कॉलम में मैच होनी चाहिए। ये मिसमैच इतना भयंकर क्यों है? और अगर इतना भयंकर है तो ये कौन से पैन कार्ड इस्तेमाल हुए और कौन सा आधार का आधार कार्ड का तो नंबर नहीं है, लेकिन पैन कार्ड का नंबर है, तो ये पैन कार्ड कौन सा है और ये पैन कार्ड किसका है? और अगर ये आदमी paritosh canning दो दो पैन कार्ड यूज़ कर रहा है वाकई में, या दो दो आधार कार्ड भी यूज़ कर रहा है, इसीलिए इसने क्या किया था कि ये डायरेक्टरशिप से जब रेजिग्नेशन दिया, जब हम आज भी उनका नंबर आरओसी के अंदर टाइप करते हैं तो इस नंबर के उपरांत हमको समझ में आता है कि इसने KYC details registrar of companies को इसीलिए नहीं दी क्योंकि ये यहाँ ऐसी धांधली करता था। ये 2020 का मामला है,
उसको डर था पकड़ा जाएगा।
उसको पता था कि वो धांधली कर रहा है तो वो वहाँ कैसे दे, तो वो एक साल ही डायरेक्टर रहा, बाद में उसने कुछ ये नहीं किया और उसको डायरेक्ट डायरेक्टरशिप से हटाया गया क्योंकि उसको आ, क्योंकि उसने धांधली की थी, क्योंकि उसने उसका केवाईसी सबमिट नहीं किया था एज ए डायरेक्टर। उसके डिन नंबर को आज आप भी आप इसीलिए मैंने कहा कि आप वो डिन नंबर को आज भी आप रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के वेबसाइट पे जाके आप उसको टाइप कीजिए और देखिए तो KYC not given, that is why his DIN was cancelled.
Sir आगे की जो है एपिसोड में हम बाकी के खुलासे करेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा एपिसोड हो जाता है आपसे बातें करते करते, और दर्शकों का भी कहना है कि काफ़ी बड़े एपिसोड हो जाते हैं तो थोड़े समय कम किया जाए। तो अगले एपिसोड में क्या कवर करेंगे?
जी, हम इसके अंदर हर एक एग्रीमेंट के सिलसिले में क्या-क्या हुआ है, कैसे कैसे धांधली हुई है, हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। तत्पूर्वी आप इसके अंदर सभी डॉक्यूमेंट्स दस्तावेज लगाइए। क्यों? क्योंकि यहाँ डॉक्यूमेंट्स दिखने बहुत ज़रूरी है, उसके बाद में हम आगे एक्सप्लेनेशन करेंगे तो लोगों को ये दोनों एपिसोड देखना बहुत ज़रूरी पड़ जाएगा, एपिसोड नंबर एट, एपिसोड नंबर नाइन और एपिसोड नंबर सिक्स, क्योंकि ये तीनों एपिसोड आपको बारी बारी में देखोगे तब आपको समझ में आ जाएगा कि कितने करोड़ों की धांधली किस तरह इसने फर्जी चीज़ें प्रेजेंट करके सामने लाई है। और ये भी हम लाएंगे और इसके बाद में हमने कितने करोड़ों रुपए का इसने धांधली कैसे की है, इसका हम आ, जो प्रूफ रहेगा, जो पूरा का पूरा प्रूफ करोड़ों रुपए का, और किस तरह बेवकूफ़ बनाया गया है आ, पश्चिम बंगाल की सरकार को, भारत की सरकार को और इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ को, और इस सिलसिले में हम ये चीज़ सामने लाएंगे और हम गुजारिश करेंगे कि इन सब चीज़ों की तहकीकात हो।
हम भी हमारे चैनल के माध्यम से हम वहाँ की सरकार, मौजूदा सरकार से और ईडी को और सीबीआई को भी हम कहना चाहेंगे कि इन चीज़ों पे जो है संज्ञान मिले और इन पे जल्द से जल्द ज़्यादा बड़ी से बड़ी कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये बहुत बड़े लेवल का फ्रॉड हुआ है। इसी के साथ मैं jay pandey PGA News से जय हिंद, और आप कंटिन्यू बने रहिए अगले एपिसोड के लिए पार्ट नंबर टेन।